Hello students, welcome to PSA. बच्चों दो स्टेटमेंट्स मैं बोलता हूँ। पहला, what is the time in your watch, what is the time by your watch. क्या डिफरेंस है दोनों में, कौन सा सही है कौन सा गलत है। लाइक like, एक स्टेटमेंट और है, I prefer coffee than tea, और इसके अलावा एक सेंटेंस बनता है I prefer coffee to tea. ठीक है, तो इन दोनों, इन चारों सेंटेंसेस में जो मैंने बोले, कौन से सेंटेंसेस स्टेटमेंट्स सही हैं, कौन से प्रॉपर यूसेज के साथ मैंने ये बोले हैं, इन सब के बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। आने वाले पाँच दस मिनट में फिफ्टीन टू सिक्सटीन रूल्स हैं, फिफ्टीन टू सिक्सटीन कॉमन जो मिस्टेक्स हम कर रहे हैं उसके बारे में डिस्कशन होगा। तो ये जो सीरीज़ हमारी चल रही है LEARN ENGLISH की under the topic top grammar mistakes, इस पे आज एक नया वीडियो, नया लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली जो बात, while introducing oneself it is usually observed that the user mix up both the possessive pronoun myself and the subject pronoun I. मतलब कभी-कभी क्या होता है, यूज़र जो स्पीकर है वो myself को और I को मिक्स करके सेंटेंस बोलता है। जैसे कि बच्चा ये देखें, <clears throat> myself I am Suresh Babu, इसमें myself का यूज़ हुआ विद I, जो कि इनकरेक्ट यूज़ है। The correct statement will be I am Suresh Babu. अगर आपको अपने आप को इंट्रोड्यूस करना है, you have to say I am Suresh Babu और whatever is your name. Okay, now moving on to the next, present continuous tense can not be used for pragmatic situations such as this. Simple present tense should be used. मतलब pragmatic situations वो situations होती है बच्चा जो practical है, मतलब जो practically आप देख रहे हो या समझ रहे हो, उनको pragmatic situations बोलते हैं। तो स्टेटमेंट देखिए इनकरेक्ट क्या है, जैसे लिखा है I am having four brothers and sister, ये करेक्ट सिचुएशन है जो आप सच बता रहे हैं कि मेरे पास I am having four brother and sister, ये सेंटेंस टोटली रॉन्ग है। ठीक है, इसे इसका करेक्ट सेंटेंस क्या बनेगा, I have four brothers and three sister. I am having is the wrong usage here, you have to use I have four brothers and three sisters. Okay, next, <clears throat> do not should not be used after the subject pronoun he she it. मतलब जो do not है इसको आप he she it के बाद यूज़ नहीं करोगे। जहाँ भी आप he she it देखोगे इसके बाद do not का यूज़ नहीं होना चाहिए। ठीक, एग्जाम्पल देखें, he do not have a laptop, यहाँ पे ही था, इसके बाद आपने लगा दिया do not, जो कि गलत है। आपको ही के बाद क्या लगाना है बच्चा, he does not have, sorry, आपको ही के बाद क्या लगाना है? He does not have a laptop. ये सेंटेंस हमारा सही है, ठीक। तो ही डू नॉट, ही के बाद या शी के बाद या इट के बाद, ये जो प्रोनाउन है, सब्जेक्ट प्रोनाउन है, इसके बाद आप डू नॉट नहीं यूज़ करेंगे। Does not will be the correct use. The helping verb does is used at the beginning and the main verb have denotes the ownership और पोजीशन। मतलब सेंटेंस पढ़ें, इनकरेक्ट सेंटेंस पहले, does she has a car, does के साथ आपको हैव लगाना है। क्या लगाना है बेटा? हैव। क्यों? क्योंकि ये आपको डिनोट करता है ओनरशिप या पोजीशन। तो ये सेंटेंस ऊपर वाला हमारा हो गया इनकरेक्ट, ठीक। तो correct statement is does she have a car, ठीक है। The helping verb does is used at the beginning and the main verb have denotes the position. तो बिगनिंग में आपने अगर डज लगाया तो उसके साथ बच्चा हैव होगा। अगला देखते हैं क्वेश्चंस किस तरीके से जब कभी-कभी हम लोग गलत पूछ लेते हैं। देखिए क्या गलतियां हो रही हैं हम लोगों से। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पहले देखते हैं। Today, today office is there, answer क्या मिल गया हमको? No, office is not there, today is Bharat Bandh. अच्छा, तो today office is there is totally incorrect. Correct sentence बच्चा क्या होगा? Is today a working day, ये सेंटेंस एकदम सही है। और आर वी वर्किंग टुडे, ये भी एकदम सही है, ठीक। आर वी वर्किंग टुडे और is today a working day, answer क्या देंगे? Yes we are working today और no we are not working today, no it's not a working day या फिर no we are not working today, ठीक है। तो जो करेक्ट सिचुएशन या जो करेक्ट क्वेश्चन बनेगा वो बच्चा क्या बनेगा? <clears throat> Is today a working day, ठीक है। Today office is there is totally incorrect. अगला बढ़ते हैं। Saying that only was the wrong way to emphasize what the speaker has already said. जैसे कभी-कभी होता है सामने वाले स्पीकर ने कोई बात बोली, आप वो, वो चीज़ बोल चुके थे तो बोलते थे हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ, ठीक। उसको आप इंग्लिश में कभी-कभी क्या बोलोगे, जैसे आपने बोला शी इज़ एरोगेंट, ठीक, तो सामने वाले ने भी या स्पीकर ने आपसे, अ, जो लिसनर था उसने भी आपकी चीज़ रिपीट करी, <clears throat> फिर आप वो चीज़ रिपीट करके बोलोगे that only she is very arrogant, मतलब मैं भी वही चीज़ कह रहा हूँ, that only she is very arrogant, but ये इनकरेक्ट है। इसका करेक्ट सेंटेंस है that what what that was what I said, she is very arrogant, ठीक। आपको बोलना पड़ेगा that what that was what I said, she is very arrogant.
That was what I said, she is very arrogant, मतलब जो ही बात जो मैंने कही थी वो वेरी एरोगेंट है। अगला देखिए, phrases that can be used month before last, day before last, week before last. इसमें incorrect sentences, last before year she got very good marks, incorrect. Last before year ये यूसेज यहाँ पे बच्चा गलत है। इसका सही सेंटेंस होगा year before last she got good marks, year before last she got good marks, ठीक है। <clears throat> तो ये month before last, day before last, week before last, मतलब इस तरीके से इनको यूज़ करना है, ठीक है। अगला देखिए बच्चा, the helping verb did is followed by the present tense of the verb and not the past tense. जो हेल्पिंग वर्ब होता है डिड, ठीक, जो डिड वर्ड आपने सुना होगा, ये किसके साथ फॉलो करता है बेटा? प्रेजेंट टेंस के साथ, पास्ट टेंस के साथ नहीं। क्या सेंटेंस है जैसे ये वाला देखिए, इनकरेक्ट कौन सा है इसमें जो दिखाया गया है, he did not wrote the test last week, did है, इसमें आपने पास लगा दिया रोट, गलत है। डिड के साथ बेटा राइट आएगा, he did not write the test last week, ठीक है। तो डिड के साथ प्रेजेंट टेंस लगाना है आपको, ठीक है। अगला देखते हैं, the meaning of the verb cope is to manage, cope is followed by the preposition with, never followed up. मतलब जब भी कोप वर्ड आप यूज़ करोगे इसके साथ हमेशा विद लगाओगे। इनकरेक्ट है, I can not cope with this pressure, गलत। करेक्ट है, I can not cope with this pressure, cope up गलत है, कोप विद होगा जो सही सेंटेंस हमारा बना। Next, we can say by car, by by bike, by bus, by train, by flight, however we can not say by walk. Walk के साथ आप बाय नहीं लगाओगे, बाय वॉक नहीं, क्योंकि हम फुट से मूव करते हैं, वॉक से नहीं। तो फुट यूज़ हो रहा है इसलिए हम वहाँ पे बाय फुट लगाएँगे। जैसे कि इनकरेक्ट कौन सा है, I came to office by walk, गलत। सही सेंटेंस बच्चा क्या आएगा इसमें, I came to office on foot, I came to office on foot, ये करेक्ट। नेक्स्ट देखिए, what is the time in your watch, what is the time in your watch, watch इस सेंटेंस के साथ, वॉच के साथ बाय का यूसेज होगा, that is what is the time by your watch, ठीक। इन यहाँ पे गलत हो गया। नेक्स्ट देखिए, a classroom is in the second floor, ये तो वो नॉर्मल है, इन नहीं होगा, ऑन सेकेंड फ्लोर, ठीक है। ये तो सबको पता होगा कि इन का यूज़ कब है, ऑन का यूज़ कब है, ये यूजेस तो सबको पता होंगे। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो जाता है इन योर वॉच और बायो वॉच। तो यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट बच्चा बायो वॉच रहता है। अगला, <clears throat> while comparing two individuals things than is followed by the pronoun that, मतलब अगर दैन का यूज, यूज़ किया है आपने कहीं पे, उसके बाद दैट लगाना कंपलसरी हो जाता है। जैसे कि द प्राइस, ये वाला सेंटेंस देखिए, the price of this mobile phone is higher than yours. ये सेंटेंस गलत है, सुनने में तो सही लग रहा है बट गलत है। क्यों? आपने यहाँ पे योर्स लिखा तो बट ये नहीं बताया किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। मोबाइल फ़ोन तो आपका है, the price of this mobile, इस मोबाइल फ़ोन की वैल्यू जो है वो आपसे ज़्यादा है आपने बोल दिया, बट यहाँ पे क्या योर्स मतलब आपका क्या, तो यहाँ पे अपना दैट दैट ऑफ योर्स, तब समझ में आएगा कि अच्छा जिस मोबाइल फ़ोन की हम बात कर रहे हैं वही मोबाइल फ़ोन दैट ये डिनोट करता है। तो दैट का यूज़ बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, तो ये सेंटेंस हमारा सही होगा। In plural form it is always mothers in law, brothers in law, sisters in law. Plural form में brothers, sisters in law, mothers in law का यूज़ होता है, सन इन लॉज नहीं होता। मतलब ये सेंटेंस हमारा इनकरेक्ट है। His son in laws have come home, सही सेंटेंस क्या होगा? His sons in law have come home. ठीक है, तो ये क्या गलती है वो देख लिया आपने, ये सेंटेंस हमारा सही है, his sons in law have come home. तो प्लूरल फॉर्म में sons in law, mothers in law, इस तरीके से। All the hair on one side is head is considered uncountable and so hairs is almost always incorrect. ये तो सबको पता है, हेयर है वो हेयर्स नहीं होता कभी, वो हेयर ही यूज़ होना है, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे हेयर हैं तो हेयर्स बोल दिया आपने, तो ये इनकरेक्ट सेंटेंस हो गया। ही हैज़ वाइट हेयर्स, इसका करेक्ट सेंटेंस बेटा क्या है? He has grey hair, he has grey hair, hairs नहीं, ही हैज़ ग्रे हेयर। ठीक है, तो हेयर्स नहीं यूज़ करना है आप लोग को, ध्यान रखेंगे। Next, prefer is always followed by the preposition to. ये सेंटेंस याद है मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, I prefer coffee than tea, तो प्रेफर के साथ टू लगेगा, देन नहीं लगेगा। अगर आपने यहाँ प्रेफर्ड वर्ड यूज़ किया है ये वाला, इसके साथ देन नहीं लगता, इसके साथ टू लगता है। ये सेंटेंस हमारा सही है, I prefer coffee to tea. ठीक है बच्चों, करीब फिफ्टीन सिक्सटीन मिस्टेक्स हमने आपको इसमें पढ़ाई इस वीडियो में। होप आप लोग को समझ में आया होगा क्या क्या चीज़ें किस तरीके से हम लोग गलतियां कर रहे हैं। छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं, इसी पे हम लोग को वर्कआउट करना है, इसी को ओवरकम करना है, ताकि एग्जाम्स में बेसिकली ऐसे ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो थोड़े से कंफ्यूजिंग ज़्यादा होते हैं। हम लोग उसी पे डिस्कशन कर रहे हैं, उसी पे वर्कआउट कर रहे हैं। जितने LEARN ENGLISH के लेक्चर्स हम डाल रहे हैं वो वही कंफ्यूजिंग और, अ, जो मिस्टेक्स मैक्सिमम स्टूडेंट्स करते हैं उसको ले लेके ही हैं। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। Do like, share and subscribe. Maximum लोगों को शेयर करिए ताकि हमको और मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। ठीक है, कोई प्रॉब्लम हो, कोई डाउट हो, कुछ पूछना हो, कुछ समझना हो, हमको कमेंट कर सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप चैनल, व्हाट्सएप पे आप हमें मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम पे हमारा चैनल है, लिंक आपको अदर वीडियोज़ या चैनल्स में मिल जाए, उस पर हमारे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप वहाँ से हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी कोई डाउट हो हमको बता दीजिए, कोई वीडियो कोई टॉपिक पढ़ना हो वो बता दीजिए, उस पर हम आपको लेक्चर प्रोवाइड कर देंगे सेपरेटली, प्राइवेट, जहाँ भी आपको वैसे। होप अच्छा लगा होगा सब आप लोगों को। Thank you guys, thanks for watching a lot, thanks for giving your time. Bye bye guys.